नमस्कार, kashish news का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप। मैं हूं रश्मि श्रीवास्तव आपके साथ। झारखंड में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान किसी भी वक्त हो सकता है, लेकिन इससे पहले तमाम पार्टियां अपनी तैयारी में जुट गई है। आज की इस विशेष बातचीत में हम चर्चा करेंगे बीजेपी की और झारखंड में बीजेपी की चुनावी रणनीति क्या है, इसके बारे में भी विस्तार से आपको जानकारी देंगे। आपको ये भी बताएंगे कि इस बार बीजेपी किसके साथ गठबंधन में चुनाव लड़ेगी और बीजेपी किसे कितनी सीटें देगी, कितनी सीटों पर सहमति बनेगी और जिन पार्टी को अपने साथ बीजेपी नहीं लेगी, यानी कि जिस पार्टी के साथ बीजेपी गठबंधन नहीं करेगी, उस पार्टी का अगला कदम क्या होगा और फिर वो पार्टी किस रणनीति के तहत आगे बढ़ेगी। तो मुद्दे कई सारे हैं, आप बने रहिए हमारे साथ और हम आपको एक एक बात की जानकारी देंगे, सब कुछ बताएंगे और आपका सारा कंफ्यूजन भी क्लियर करेंगे। मेरे साथ मेरे सहयोगी आशुतोष हैं, उनसे बातचीत करेंगे। और सबसे पहले मेरा सवाल आपसे यही रहेगा कि बीजेपी ने बीते दिन ही चुनाव समिति की पहली बैठक की है। ये पहली बैठक रही और इस बैठक के बाद असम के सीएम हिमंता बिस्वा सरमा ने ये कहा भी कि अब हमने अपनी तैयारी शुरू कर दी है, ये पहला कदम है, धीरे धीरे करके अब हम आगे बढ़ेंगे। तो क्या रणनीति तैयार की गई है, सबसे पहले तो इस पर बताना चाहेंगे अपने व्यूअर्स को।
बिल्कुल, ये पहली बैठक थी बीजेपी चुनाव समिति की और अगले कई दिनों में, कुछ दिनों में दूसरी बैठक भी हुई, तीसरी बैठक भी होगी। मतलब इनिशियल स्टेज में जो खाका तैयार किया गया, जो रूपरेखा सामने आ रही है और हिमंता बिस्वा शर्मा के बयानों से ही जो चीजें छनकर सामने आ रही है, उसी पर हम लोग चर्चा करने के लिए बैठे हैं। कल उनका एक बयान आया था जब चुनाव समिति की बैठक खत्म हुई थी, उसके बाद तब उन्होंने एक तरीके से संकेत दे दिया था इशारों इशारों में, या क्लियर कट भी कह सकते हैं, क्योंकि वो बेबाकी से बोलते हैं जो भी बोलना होता है। तो उन्होंने बता दिया, जता दिया कि झारखंड में वो किन किन दलों को साथ लेकर के चलने वाले हैं। जैसे कि 2019 में बीजेपी शायद ओवर कॉन्फिडेंस का शिकार थी, अब कहा जा सकता है चूंकि नतीजे अनुकूल नहीं आए, तो इस बार वो गलती ना दोहराई जाए, उसके पीछे वर्कआउट चल रहा है। लेकिन पहले के मुकाबले इस बार बीजेपी के लिए चुनौतियां ज्यादा इसलिए है क्योंकि पहले सिर्फ आजसू से उनका गठबंधन था और टूटा था बीजेपी का, लेकिन इस बार एनडीए में कई ऐसे दल हैं जो लोकसभा चुनाव साथ लड़े हैं और उनका एक्सपेक्टेशंस झारखंड विधानसभा चुनाव में भी कई सीटों को अपने पाले में लेने का है, कई सीटों पर चुनाव लड़ने का है। जैसे हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा सेकुलर के जो सर्वे सर्वा हैं जीतन राम मांझी, लोकसभा में एक सीट मिली थी, बिहार में भी चुनाव लड़ चुके हैं साथ में एनडीए के, तो उनकी भी महत्वाकांक्षा है कि उनकी पार्टी का भी विस्तार हो झारखंड में और बीजेपी उनको भी अपने साथ लेकर के कुछ सीटें दे। इसके लिए मांझी जी की पार्टी भी तैयारी कर रही है वहां पर। पिछले दिनों आपको याद होगा कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होटल रेडिसन ब्लू रांची में चिराग पासवान की पार्टी एलजेपीआर की हुई थी। उसी में दोबारा राष्ट्रीय अध्यक्ष भी चुने गए थे और उसमें झारखंड एलजेपीआर के जो बड़े बड़े नेता थे सब लोग शामिल हुए थे। और तब चिराग पासवान की पार्टी ने या चिराग पासवान ने या अरुण भारती जो उनके बहनोई हैं जो जमुई से चुनाव जीते हैं, उन्होंने साफ साफ ऐलान किया था कि उनकी पार्टी विधानसभा चुनाव में इस बार अपना दमखम दिखाएगी, लड़ेगी, उपस्थिति दर्ज कराएगी। हालांकि उन्होंने कहा था कि हम लोग चाहते हैं या मेरी प्रायोरिटी है कि हम लोग बीजेपी के साथ गठबंधन करके एनडीए के तहत ही चुनाव लड़े, लेकिन अगर बात नहीं बनती है तो उन्होंने एक तरीके से एक वार्न भी किया, कह, कह सकते हैं, अल्टीमेटम भी दिया कि हम अकेले भी चुनाव में जा सकते हैं। 28 सीट की डिमांड है वैसे उनकी, कतई वो मुमकिन नहीं है, लेकिन एक्सपेक्टेशंस या डिमांड ज्यादा रखी जाती है तब उसमें बार्गेन होकर सीटें कम मिलती है, ये चिराग पासवान को ही पता है। लेकिन कल हिमंता बिस्वा शर्मा ने जो बयान दिया है उससे ये ऑलमोस्ट क्लियर होता हुआ जो तस्वीर धुंधली थी वो साफ होती हुई नजर आ रही है कि चिराग पासवान और जीतन राम मांझी की झारखंड एनडीए में एंट्री शायद मुमकिन नहीं लग रही है। ऐसा इसलिए चूंकि उन्होंने ये बताया कि इस बार झारखंड में एनडीए में कौन कौन से दल होंगे। उन्होंने साफ साफ कहा कि आजसू के साथ हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं और पहले भी लड़े थे 2019 में सीटों को लेकर के गठबंधन टूट गया था और यही वजह है कि 42 परसेंट वोट शेयर लाते हुए भी, यानी बीजेपी और ये आजसू सैंतीस फीसदी वोट परसेंट आए थे बीजेपी को अकेले पैंतीस या सैंतीस फीसदी और आठ फीसदी के आसपास वोट आया था, पैंतीस फीसदी और आठ फीसदी, चौंतीस पैंतीस फीसदी और आठ फीसदी, पैंतालीस फीसदी, बयालीस फीसदी के आसपास वोट आया था। तो आ, मतलब एनडीए कह सकते हैं और ज्वाइंट होता तो बीजेपी को शिकस्त झेलनी पड़ी थी, सीटें कम आई थी। अगर वो साथ होते तो शायद नतीजे दूसरे होते और सरकार भी बन सकती थी, रघुवर दास रिपीट हो सकते थे वहां पर। चूंकि 35 परसेंट वोट शेयर ला करके महागठबंधन वालों ने सरकार बनाई है और ज्यादा सीटें गेन की है, तो और दोनों साथ हो जाते तो चूंकि अलग होने के बाद तिरपन सीटों पर चुनाव आजसू पार्टी लड़ी थी, Sudesh महतो की पार्टी लड़ी थी और उनमें से मुझे लगता है कि दर्जन भर सीट से ज्यादा पर वो सेकेंड मतलब अच्छा खासा वोट लाई थी और वो वोट अगर बीजेपी के या पाले में जाते या फिर संयुक्त ज्वाइंट उम्मीदवार के पास जाते तो नतीजे कुछ और होते, जीत सकते थे। हालांकि तिरपन सीट में से दो सीट ही आजसू निकाल पाई, लेकिन कई सीटों पर उनके उम्मीदवार दूसरे नंबर पर रहे या तीसरे नंबर पर भी रहे तो अच्छा खासा वोट। तो वो वही गलती इस बार नहीं दोहराने की मंशा है, कोशिश है कि इस बार Jharkhand BJP इनको Sudesh महतो को साथ लेकर चलने वाली है। और आपको याद होगा कि पिछले दिनों अमित शाह से उनकी मुलाकात भी हुई थी और बाहर निकलकर Sudesh महतो ने कहा भी था कि हम लोग इस बार साथ में लड़ेंगे। एक नई पार्टी की एंट्री हो रही है जेडीयू की। खीरू महतो को जब राज्यसभा के से भेजा गया था, झारखंड के होते हुए भी मांडू सीट से एक पर विधायक रह चुके हैं वो, तो तभी से ये कहा जाने लगा था। और और फिलहाल जो स्थिति है नीतीश कुमार की एनडीए में कि जो सांसद हैं उन्हीं की बदौलत कहा जाए तो केंद्र में मोदी जी प्रधानमंत्री बने या सरकार चल रही है और इधर उधर होंगे तो फिर परिस्थितियां बदल सकती है। तो खैर नीतीश कुमार इंपॉर्टेंस है इसीलिए, हालांकि वो पिछली बार भी चाहते थे लेकिन पिछली बार बात नहीं बन पाई। इस बार या खीरू महतो को राज्यसभा भेज जाने के बाद यही आ, मतलब कोशिश थी नीतीश कुमार की थी झारखंड में भी जेडीयू अपनी पैठ बनाए, संगठन का विस्तार हो। अभी राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं नीतीश कुमार, तो वो चाहते हैं कि कम से कम जो बिहार से सटी हुई सीटें हैं उस पर वो आ, मतलब फैक्टर हैं। और झारखंड में भी कुर्मी वोटर्स जो हैं वो निर्णायक रहे हैं। Sudesh महतो उसी वोट बैंक पर जैसे जैसे बिहार में नीतीश कुमार के लिए जाना जाता है कुर्मी वोट बैंक पर एक छत्र राज या प्रभाव, उसी तरीके से झारखंड में Sudesh महतो को कहा जाता है। हालांकि जयराम महतो की एंट्री हो चुकी है जो कि इसमें विभाजन करने करने वाले हैं, तय है चूंकि बंटवारा होगा। और इसी स्ट्रेटेजी के तहत झारखंड कांग्रेस ने भी राजेश ठाकुर को प्रदेश अध्यक्ष हटा करके केशव महतो, कमलेश महतो, केशव कमलेश को अध्यक्ष बनाया, वो भी कुर्मी बिरादरी से हैं। तो इस वोट बैंक पे सबकी नजर है, चूंकि सबको लगता है कि अगर ये वोट बैंक उनके साथ एक मुश्त आ गया तो फिर सत्ता में आने से उन्हें कोई नहीं रोक सकता है। तो मंशा क्लियर है। तो हिमंता बिस्वा शर्मा ने भी एक तरीके से ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि आजसू के साथ साथ जेडीयू से भी उनका गठबंधन होने जा रहा है।
यानी ये हिमंता विश्व शर्मा के बयान से हम फिलहाल ये मानकर चल सकते हैं कि जेडीयू और आजसू के लिए तो ग्रीन सिग्नल है, लेकिन जीतन राम मांझी और चिराग पासवान जिन्होंने झारखंड में चुनाव लड़ने का दावा किया है, उनका क्या होगा? क्या बीजेपी फिलहाल आजसू के साथ हुए नुकसान को देखते हुए इस बार कोई गलती नहीं करना चाहती, इसलिए आजसू को साथ लेकर चल रही है? जेडीयू को भी खुश करना है, ये भी एक बड़ी जिम्मेदारी है, तो इसलिए जेडीयू के साथ भी सीटों का बंटवारा होगा। लेकिन क्या चिराग पासवान और जीतन राम मांझी की पार्टी उतनी मजबूत झारखंड में नहीं है, और क्या ये बात बीजेपी को पता है, इसलिए क्या अहमियत नहीं दी जा रही, ये भी एक सवाल है।
बिल्कुल सही कहा आपने। दूसरे दूसरी बात जो कही कि मजबूत नहीं है, अभी शायद बीजेपी को ये नहीं लगता है कि वो फैक्टर हैं या फिर वो जीत हार में कोई अपना रोल अदा कर सकते हैं, उनकी वजह से हमें नुकसान हो सकता है, ऐसा नहीं लगता है। रही बात ये ये परसेप्शन जो है ना वो जेडीयू के लिए भी है, लेकिन नीतीश कुमार को वो नाराज नहीं कर सकती है बीजेपी या बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व, इसीलिए उनको संतुष्ट करने के लिए कुछ सीटें दी जाएगी। हालांकि ग्यारह सीटों का दावा उनकी तरफ से है, लेकिन कतई मुमकिन नहीं है कि ग्यारह सीटें उनको दी जाएगी। मुझे लगता है कि एक से दो सीट उनको मिल सकती है, उसमें से एक मांडू सीट हो सकती है। मांडू सीट इसलिए क्योंकि मांडू सीट से जो विधायक पिछली बार बीजेपी के टिकट पर जीते थे जेपी पटेल, वो कांग्रेस में चले गए हैं और हजारीबाग से उन्होंने लोकसभा का चुनाव भी लड़ा है। और मांडू सीट ही प्रभावित मतलब प्रभाव क्षेत्र रहा है खीरू महतो का, वहां से वो विधायक भी रहे हैं। तो एक सीट वो है। दूसरी सीट जो सरयू राय चूंकि इंटर किए हैं, जेडीयू में शामिल हुए हैं, तो जमशेदपुर पूर्वी से उन्होंने तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास को हराया था, तो वो सीट भी है। हालांकि चर्चा ये भी है कि वो जमशेदपुर पश्चिम से चुनाव लड़ सकते हैं इस बार, और वहां से किसी और को, या बीजेपी, चूंकि रघुवर दास वहां से हमेशा जीतते आए हैं, लगातार जीतते आए हैं, पहली बार वो हारे हैं, तो बीजेपी नहीं चाहती है कि वो सीट अब किसी दूसरे के हिस्से में चला जाए। वो परिस्थिति कुछ और थी जिस वजह से उनको चुनाव में हार का सामना करना पड़ा था। तो सरयू राय को यानी जेडीयू को जमशेदपुर पश्चिम का सीट की सीट दे दी जाए और एक मांडू सीट और जमशेदपुर पूर्वी से जहां पर फिलहाल सरयू राय विधायक है वहां पे बीजेपी ले ले। तो ये दो सीट लग रही। चूंकि जमशेदपुर पश्चिम सीट जो है वहां से सरयू राय दो दो तीन तीन बार विधायक रह चुके हैं। वहां पर जैसे राजस्थान में सरकार बनती है, पांच साल बीजेपी की, देन कांग्रेस की, फिर बीजेपी, फिर कांग्रेस की, उसी तरीके से जमशेदपुर पश्चिम पर सरयू राय और बन्ना गुप्ता के बीच में एक बार वो जीतते हैं, एक बार वो जीतते हैं, तो बदलाव करते जन।
यानी हर पांच साल के इंटर बदलाव जनता
हाँ, तो इस बार चूंकि बन्ना गुप्ता मंत्री भी हैं, जीते हुए हैं, तो सरयू राय के लिए ज्यादा चांसेस है कि वो सीट ये करे। और यहाँ पर शायद एंटी इनकन्वेंसी भी हो और निर्दलीय जीते थे। तो खैर जेडीयू को मुझे लगता है कि दो सीट पर उनको मान जाना चाहिए, वो मान भी जाएंगे चूंकि एंट्री दिखानी है और विस्तार करना है। उसके अलावा देखिए 2014 में आठ सीटें मिली थी आजसू को, उसमें से पांच सीटें जीती थी, जबकि 2019 में गठबंधन इसलिए टूटा था चूंकि 18 सीटों की डिमांड थी उनकी, आजसू पार्टी की Sudesh महतो की, लेकिन उनको उतनी सीटें नहीं दी गई थी। और लोहरदगा सीट सहित एक आध सीट ऐसी भी है जिसकी वजह से अंतिम वक्त में बात बनते बनते रह गई थी, तब जाकर के Sudesh महतो ने अकेले ताल ठोका था। तो 18 और 8 के बीच का जो रास्ता होता है वो आ, मना करके बीजेपी तो चाहेगी कि 10 से 11 पर समेट दिया जाए, उनको मना लिया जाए, उसी आसपास में आजसू को सीट दी जाएगी। तो आजसू हाँ
ये तो जेडीयू और आजसू की बात आपने की, लेकिन जरा चिराग पासवान पे भी फोकस कर लेते हैं क्योंकि युवा नेता हैं, युवा चेहरे हैं और बिहार में उभरते हुए राजनेता के तौर पर चिराग पासवान को देखा जा रहा है। लेकिन झारखंड की अगर हम बात करें तो पिछली बार 2019 की अगर हम चर्चा करें तो शिकारीपाड़ा से चिराग पासवान ने अपने उम्मीदवार को उतारा था और मुझे लगता है लगभग शायद 725 पैंतीस वोट उन्हें मिले थे। तो ये आ, क्या माना जाए, अगर एनडीए के साथ चिराग पासवान झारखंड में नहीं जाते हैं तो फिर उनकी क्या रणनीति होगी? क्योंकि 28 सीट पर दावा तो किया गया है, लेकिन जो नतीजे रहे हैं 2019 के, क्या उस नतीजों को देखते हुए आगे चिराग पासवान कैसे बढ़ेंगे?
चुनाव लड़ सकते हैं। जिस तरीके से आपको याद होगा कि 2020 में जहां तक मुझे लगता है कि जेडीयू के खिलाफ चिराग पासवान ने कैंडिडेट दिए थे और जेडीयू को इसका खामियाजा भी भुगतना पड़ा था। कम सीटों पर 40 से 45 के बीच में जेडीयू रह गया था। उसी तरीके से यहाँ पर भी वो कोशिश करेंगे कि अगर बात नहीं बनती है तो वैसे हिमंता बिस्वा शर्मा ने जरूर कहा कि इसके लिए हम दिल्ली में यानी शीर्ष नेतृत्व से बात करेंगे कि उनको देनी है कि नहीं देनी है। मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा ये होगा तो फिर उनको एक आध सीट उनको भी एक
दी भी जा सकती है, क्योंकि पीएम मोदी के हनुमान कहे जाते हैं चिराग,
सलमान कहे जाते हैं, बिल्कुल है, लेकिन हाल के दिनों में दो चार जो नीतियां हैं जो केंद्र सरकार की, उस पे इनका अपोज रहा है और उस पे बैकफुट पे आना पड़ा है केंद्र सरकार को। और उसी के बाद से आपको याद है कि अभी तक चर्चा चल रही है कि बीजेपी उनकी पार्टी को तोड़ने वाली है, सांसदों को तोड़ने वाली है। तो बीजे और पशुपति पारस से इसी प्रकरण के बाद जो पशुपति पारस हाशिए पर चले गए थे, उनसे मुलाकात भी होती है, शीर्ष नेतृत्व से बातचीत भी होती है, तो उनको फिर से फ्रेम में ला करके आगे बढ़ा करके चिराग पासवान को, चिराग पासवान पर लगाम लगाने की कोशिश हो रही है, उनको कंट्रोल में लाने की कोशिश हो रही है कि ज्यादा वो न ये करें। तो सारी चीजें चल रही है, लेकिन फिर भी अगर लगेगा वैसे बहुत ज्यादा फैक्टर साबित नहीं होने वाले हैं। पिछले चुनाव में भी दिखा है, हालांकि फिलहाल पांच सांसद जीते हैं, हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट है और इसमें भी कोई शक नहीं है कि वो अपनी पार्टी का विस्तार भी करते जा रहे हैं और अच्छा खासा जन समर्थन भी है उनको। लेकिन आज की तारीख में वैसी उपस्थिति शायद नहीं है, कम से कम बीजेपी को ऐसा नहीं लगता है। इसी वजह से अंतिम वक्त में हो कि बात बन भी सकती है, नहीं भी बन सकती है, लेकिन मांझी जी के लिए कोई गुंजाइश नहीं है। चिराग पासवान को और बहुत ज्यादा होता है तो एक सीट शिकारीपाड़ा पर शायद उनका दावा है। हालांकि दावा कैसे कर रहे हैं, क्या आधार है, चूंकि वहां पर 735 वोट लाते हैं 2019 में चिराग पासवान के उम्मीदवार और 4000 समथिंग वोट लाते हैं जेडीयू के उम्मीदवार, तो फिर ज्यादा क्लेम बनता है जेडीयू का, 4000 कुछ वोट, साढ़े चार हजार के आसपास वोट जेडीयू के उम्मीदवार लाते हैं। फिर भी देखते हैं क्या होता है, लेकिन फिलहाल जो अभी जो परिस्थिति चल चुकी, देखिए झारखंड में महज इक्यासी सीट है, तो
यही यही मेरा आखिरी रेशियो क्या होगा अगर इक्यासी सीट है तो? अगर गठबंधन होता है, चाहे वो आजसू हो, जेडीयू हो, अगर चिराग पासवान भी होते हैं, एंड जीतन राम मांझी की तो गुंजाइश ही नहीं है जैसा आपने कहा, लेकिन अगर रेशियो हम बिठाएं तो इसे किस तरह से देख सकते हैं?
Jharkhand BJP या झारखंड में इक्यासी सीट है, इतने सारे दल आ सकते हैं। जैसे 2019 के बाद एंट्री तो हो गई ना आजसू की, जेडीयू की, इनको भी सीटें देनी है, उसमें से अपने ही कोटे से सीट देनी है बीजेपी को।
आजसू को भी। और दूसरी बात, तीसरी बात ये कि ऑलरेडी पहले से जो आयातित लोग आ रहे हैं, उनको समर्थकों को भी संतुष्ट करना है, उनसे जो कमिटमेंट हुआ है उनको भी टिकट देना है। जैसे कि गीता कोरा, मधु कोरा, ये सब लोग हाल फिलहाल में आए हैं, चंपई सोरेन आए हैं, लोबिन हेम्ब्रम आए हैं, तो सीता सोरेन आई है, तो इनके, इनको या इनके लोगों को भी एडजस्ट करना है। तो टिकट बंटवारे में, टिकट बंटवारा बीजेपी के लिए आसान नहीं होने वाला है। और बीजेपी ऐसी परिस्थिति में भी जब कई लोग टिकट पांच साल के लिए उम्मीद कर रहे थे टिकट के लिए, और ऑलरेडी वहां पर कोई और आगे बढ़े नेता और उनके समर्थक या उनके चुनाव लड़ने के बाद तो ऑलरेडी वो नाराज चल रहे हैं, तो फिर ये इस चैलेंज को कैसे बीजेपी टैकल करती है, ये अगर इसको टैकल कर लिया बीजेपी ने तो समझिए कि वो सरकार भी बना लेगी, वो चुनाव भी जीत लेगी। लेकिन कैसे टैकल करती है देखने वाली बात होगी, बड़ी चुनौती है और भगदड़ की स्थिति हो जाएगी अगर इसको सही ढंग से टैकल नहीं हुआ। हालांकि हिमंता बिस्वा शर्मा ने ये साफ कर दिया है कि हम तोड़ेंगे भी, फोड़ेंगे भी, जोड़ेंगे भी, और जिसको जाना है वो जाए भी, कोई फर्क नहीं पड़ता है। हमारी मंशा, हमारा एकदम लक्ष्य है, गोल है किसी तरीके से झारखंड में सरकार बनाना, उसके लिए चाहे जो करना पड़े। और उन्होंने ये भी कहा है, मैं सुन रहा था कि सब लोग की पूछा गया कि फिर आप दरवाजे खुला रखने की बात कर रहे हैं, सबको इंटर करा रहे हैं, और जो पहले से ऑलरेडी घर में हैं, दरवाजे के अंदर, उनका क्या होगा? तब उन्होंने कहा कि किस्मत ऊपर वाले लिख कर भेजते हैं, जिसकी किस्मत में जो कुछ होगा वो मिल जाएगा, तो इसके लिए नहीं। उन्होंने चैनलों का एग्जाम्पल दिया कि देखिए पहले एक चैनल हुआ करता था, अब सैकड़ों चैनल रन कर रहे हैं, किसी को कोई, कोई दिक्कत नहीं है। तो उनके पास सारे, सारे सवालातों के जवाब है पहले से। लेकिन ये मुझे लगता है कि चाहे जितने भी धुरंधर हों, सीट शेयरिंग एनडीए में बेहद इंपॉर्टेंट होने वाला है, पेचीदा होने वाला है। अगर ये क्लियर कर लिया बीजेपी ने या उनके शीर्ष नेताओं ने, तो समझ जाइए कि झारखंड में सरकार भी बन सकती है। वैसे हेमंत सोरेन हाल के दिनों में जेल जाने से पहले या जेल जाने के बाद जो एक सहानुभूति लहर चल रही है, वो हेमंत सोरेन या महागठबंधन के पक्ष में है। ये भी एक चैलेंज है बीजेपी को इसको भेदने के लिए।
तो हेमंत सोरेन फैक्टर भी है अभी झारखंड में और बीजेपी के लिए भी बड़ी चुनौती है, क्योंकि कई बड़े चेहरे हैं जो अब बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। पहले से भी कई ऐसे नामी चेहरे हैं बीजेपी में जिन्हें भी साथ लेकर चलना है, तो चुनौती बड़ी है। लेकिन अब रणनीति क्या होगी विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी की, ये देखना दिलचस्प होगा। किस पार्टी को कितनी सीट दी जाती है, कितनी सीटों पर सहमति बनती है, कौन सी पार्टी नाराज होती है, कौन रूठ कर चली जाती है, कौन अकेले चुनाव लड़ती है और कौन सी पार्टी कितना नुकसान विधानसभा चुनाव में बीजेपी को पहुंचाती है। इन सब चीजों के लिए थोड़ा इंतजार करना होगा। आ, लेकिन चुनाव झारखंड का बेहद दिलचस्प होने वाला है। सिर्फ इंतजार है विधानसभा चुनाव के तारीखों के ऐलान का। उसके बाद पार्टी अपनी रणनीति को, अपने पत्ते को धीरे धीरे कर खोलेगी। kashish news पर झारखंड की सियासत से जुड़ी तमाम खबरें आप तक पहुंचाते रहेंगे। क्या कुछ वहां हलचल है ये भी आपको बताएंगे। अभी के लिए बस इतना ही। kashish news के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। नमस्कार।